अगर आपका इमो किसी ने हैक कर लिया है या आप चाहते हैं कि हमारे सिवा हमारा इमो कोई भी इस्तमाल न कर पाए या कोई भी हैक न कर पाए तो अब इस काम को बहुत असानी से अंजाम दे सकते हैं पहले ये फीचर नहीं दिया गया था लेकिन आप इस फीचर का इस्तमाल करके आप अपनी इमो को सिक्योर कर सकते क्योंकि आपको पता होगा एक ही नमर से अलग-अलग मोईल में आप इमो का इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप इस सेटिंग को आउन कर देते हैं तो नहीं कर सकते हैं जैसा कि किसी भी मोईल में अगर लोगिं करते हैं तो उस मोई से अटमेटिक लोगाउट हो जाएगा वो इस्तमाल नहीं कर सकता है अगर किसी भाई का इमो हैक हो चुका है तो आप भी इस वीडियो को लाजमी देखे किस तरह से आप उससे बस सकते हैं किस तरह से चुटकारा पासकते तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से आप इस सेटिंग को आउन कर सकते हैं और इस काम को अंजाम दे सकते हैं ताकि आपके उपर किसी की भी भूरी नजर न लगे नहीं तो बहुत साई लोग का इमो हैक होता है उसका प्राइविट चीज कोई और देखता है कोई और सुनता है तो यह न कर पाए वीडियो सुरू करने से पहले चोटा सारे क्वेश्ट करना चाम कर आप इस वीडियो को लाइक कर देजिए मनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि हैं तो सब्सक्राइब करके बिलाइकन को हमेरी सागी लिए और पर किलिक करके आने वाले होता है कि मों में किस तरह सो होता है वह भी मैं आपको दिखा जाता हूं तो यहां प्र मैंने डिवा का अप्षन करेंग milit dicks करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं manage device का option है यहाँ पे हम click करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ही mobile में यह चल ला है यानि यह Emo कोई भी hack नहीं कर सकता है मैं guarantee के साथ कहता हूँ उसके बाद चलिए मैं आपस लेकर चलता हूँ उस Emo में जिसने hack किया है तो इसे किस ता से छुट करा पा सकते हैं तो यहाँ पे हम click करते हैं और यहाँ पे click करेंगे तो यहाँ पे दो Emo 100 हो रहा है यानि दो mobile में यह चल ला है और यहाँ पे आप देख सकते हैं delete का option है पहले delete करके मैं देखा जाता हूँ उसके बाद हम दिखाएंगे किस ता से आप इसे बंद कर सकते हैं ताके कोई भी आपका Emo hack न कर पाए तो यहाँ पे delete का option है हम delete पे click करते हैं और फिर से यहाँ पे delete का option है यहाँ पे हम click करेंगे तो देख सकते हैं हमारा Emo अप secure हो चुका है जिसने भी मेरा Emo hack किया था उसके mobile से automatic logout हो चुका है logout हो जाएगा अब वो नहीं चला सकता है नहीं कुछ सुन सकता है उसके बाद हम वापस आते हैं वापस आने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ किस तरह से इसे हम बंद कर सकते हैं तो फिर से हम इसी इमो को open करते हैं open करने के बाद यहाँ पर profile पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर setting पर क्लिक करते हैं उसके बाद फिर से manage device का option है यहाँ पर क्लिक करते हैं यहाँ पर क्लिक करने के बाद direct multi device का option है इसे off कर दें जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मोवाईल है एक लेप्टाव पर या कुछ भी है यानि कई जगा पर इसको चला सकता है जब आप इसे आफ करेंगे तो यहाँ पर एक नोटिफिक्सन आएगा यानि कुछ डिटेल्स दिखाए देगा कि आप कई उमो एक टैम में एक ही म लोगों नजर आ रहा है इस तरह से आप भी इस काम को अंजाम दे सकते हैं तो यह बहुत आसान सा तरीका है पहले इस फीचर को नहीं दिया गया था लेकिन इसको दे दिया गया है उसके बाद एक और सेटिंग कर सकते हैं जैसा कि यहाँ पर एकाउंट सिकोर्टी का आप डिलेट भी कर सकते हैं अपने अकाउंट को उसके बाद उसी नमर से दोबारा भी लोगिंग कर सकते हैं